हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ। जब भी आपका क्लच का पेडल फ्री हो जाए, यानी कि उसमें कोई कनेक्शन हट गया, यानी कि जो क्लच वायर वाली गाड़ी है जिसमें क्लच वायर होता है, वो वायर टूट गया है या फिर हट गया है, कुछ ऐसा हो गया है। और जो हाइड्रोलिक वाली गाड़ी है, ये जो मेरे हाथ में ब्लैक कलर का देख रहे हैं, ये क्लच सिलेंडर है, ये लीक हो जाता है, ये टूट जाता है। दूसरा, गियर बॉक्स के अंदर भी जो बैरिंग लगा होता है वो भी हाइड्रोलिक है। ये जो देख रहे हैं आप मेरे हाथ में, ये हाइड्रोलिक सिलेंडर होता है और ये बैरिंग भी लीक कर जाता है। और तीसरी चीज़ होती है पाइप्स, जो क्लच मास्टर सिलेंडर से आगे पाइप जा रहे होते हैं वो भी लीक कर सकते हैं। तो इन।